नमस्कार दोस्तों, comics pitara चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर दें। दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार और आप देख रहे हैं comics pitara चैनल। चलिए इस कॉमिक्स को शुरू करते हैं। Shaitan raag Gamraj और doga का टू इन वन विशेषांक। ये बीस रुपए की कॉमिक्स है, देख सकते हैं आप। संजय गुप्ता पेश करते हैं। कहते हैं मुंबई की सड़कों की रौनक रात होते ही होती है, क्योंकि रात होते ही मुंबई की सड़कों पर आकाश के सितारों के साथ साथ धरती के सितारे भी नजर आने लगते हैं। सड़कें भीड़ से भरने लगती है। लेकिन फिल्मी दुनिया के साथ साथ अंडरवर्ल्ड के लिए भी मशहूर मुंबई की कुछ सड़कों पर ऐसा भी होता है। दुकान बंद करो, खोमचा उठाओ, भागो, जल्दी भागो रे जल्दी। मुझे भी अपनी दुकान बंद करके भागना होगा। आज दुकान जल्दी बंद कर दी साहब। हाँ, लगता है कोई अंडरवर्ल्ड का बड़ा भाई आ रहा है, भागो। देख नहीं रहा कैसे फटाफट दुकानें बंद हो रही है, तू गाड़ी भगा यहाँ से। संकालू को भी वहां से भागने की जल्दी थी। गुरु जल्दी निकलो यहाँ से, अगर हम कुछ देर और रहें तो मुझे शंका है कि मेरे बीबी रतालू अपना जन्मदिन नहीं मेरा मरण दिन मनाएगी। तू तो वैसे ही जल्दी कर रहा है यार, कम से कम रुक कर देख तो लेते कि आखिर वो कौन है जिसके आने के डर से पूरी सर्कल मिनटों में खाली होगी। अगर हम उसे देखने रुक गए तो रतालू बिना कुछ देखे मुझ पर हमला कर देगी, क्योंकि उसके अपने उसने अपने जन्मदिन का केक काटने का नौ बजे का टाइम फिक्स कर रखा है और नौ बजने में सिर्फ पाँच मिनट बाकी है। अगर पाँच मिनट में हम घर नहीं पहुँचे तो तुम्हारा तो पता नहीं, लेकिन मैं तो ज़रूर ऊपर पहुँच जाऊँगा। ओह, चल रहा हूँ भाई। वो ना दिखे इसलिए लोग भागे जा रहे थे। अब सारी सड़कें खाली थी। gamraj जिसे देखने की इच्छा दबाया जा रहा था, सन्नाटे से भरी हुई। जल्दी सड़क पर व्याप्त उस सन्नाटे को छाती पर छाती पर वो दस्तक हुई उन भारी भरकम बूटों की, और फिर गूंज उठा वो ठहाका, हा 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 हा। सन्नाटा, चारों तरफ सन्नाटा, हा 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 हा। कहीं कोई आवाज़ नहीं, कहीं कोई साज नहीं। लेकिन इस तरह सड़कें सुनसान करके अपने घरों में घुसकर क्या लोग मेरे कहर से बच जाएंगे? नहीं, नहीं, नहीं। अरे ये कैसी आवाज़ें हैं? ये गटर के ढक्कन के हटने की आवाज़ें हैं। अब मुंबई को जानने वाला हर शख्स ये अच्छे तरीके से जानता है कि मुंबई में जब गटर का ढक्कन अपनी जगह से हटता है तो वहाँ नजर आते हैं doga.
मेरे दोस्त कुत्तों ने खबर दी थी कि इस इलाके में किसी के आने का इतना आतंक फैला हुआ है कि सारी दुकानें बंद हो गई है, सड़कें खाली हो गई है, लोग दुम दबाकर अपने अपने घरों में जा छिपे हैं। आखिर कौन है वो जिसके आने से ऐसा हो रहा है? अपने इस जिस्म पर लदा बारूद उसके सीने में भरकर उसके आतंक को खत्म करने आया हूँ मैं। कहाँ है वो? उस आतंक की तलाश में दौड़ी doga की नज़र सड़क पर मौजूद उस आदमी पर जाकर ठहर गई। सड़क पर इस वक्त वो इकलौता आदमी मौजूद है, वही मुझे बताएगा कि किसके आतंक से ये सड़क खाली है। मेरे जवाब doga का, doga को अविश्वास की दुनिया में पहुंचाने वाला था। तुम्हारे आतंक से ये सड़क खाली हो गई है? मजाक मत कर मेरे भाई, तेरे में ऐसा क्या है जिससे लोग डर कर भागे? चूहिया समूह तिनके जैसा शरीर जो फूक मारने में भी डोलने लगे। विश्वास नहीं होता तो देख मेरी फूक का कमाल। फू, उफ। अच्छा हुआ मैंने अपनी फूक बंद कर दी, नहीं तो फूक बंद कर दी, नहीं तो पता नहीं उससे उड़कर तू कहाँ का कहाँ गिरता। इसलिए अब मजाक छोड़ और सीरियस हो जा। हाँ, अब तो सीरियस होना ही पड़ेगा। तूने अपने फूक का कमाल दिखाया, अब मैं भी अपने फूक का कम वो कमाल दिखाता हूँ, जिसे देखने के बाद तेरी समझ में आ जाएगा कि आखिर क्यों मेरे आने से सड़कें और गलियां सुनसान हो जाती हैं, क्यों हर तरफ सन्नाटा छा जाता है। उसने अपने हाथ में थमे उस छोटे से बाघ यंत्र को अपने मुंह में लगा लिया और जैसे ही उसने अपने मुंह में लगे उस बाघ यंत्र को फूकना शुरू किया, वैसे ही ओह, मुझे ये मुझे क्या हो रहा है? doga जब तक कुछ समझ पाता तब तक उसके हाथों से उसके हथियार निकल गए और उसका जिस्म उसका जिस्म थिरक उठा। उसके यंत्र से निकलने वाली ये कैसी आवाज़ है जिसने मुझे थिरकने के लिए मजबूर कर दिया? मेरे हाथ हथियार उठने के लिए नहीं, नाचने के लिए उठ रहे हैं। उफ। doga को नाचने के लिए मजबूर करने वाली वैरागी की यंत्र की आवाज़ अलग अलग आदमी पर अलग अलग तरीके से असर डाल रही थी। इसकी सारी हड्डियां टूटी हुई है, फिर भी ये खड़ा हो गया, खड़ा होकर डांस करने लगा और मुझे फौरन फो, सिर फोड़ने के लिए मजबूर कर रहा है। ये इस संगीत ये ये इस अजीब से संगीत का असर है जो यहाँ गूंज रहा है, यही इसे नाचने के लिए प्रेरित कर रहा है। कमाल है, मुझे तो इस आवाज़ से कुछ नहीं हो रहा है। हैरान gamraj भी था। ये तेरी बीवी को अचानक क्या हो गया? संकालू केक काटते काटते चीख मारकर रसोई की तरफ क्यों भाग खड़ी हुई? या मुझे शंका है कि ये पागल हो गई है गुरु। आह, इसके पीछे रसोई में चलकर देखते हैं। अरे ये तो अपने ऊपर मिट्टी का तेल डाल रही है। उसे रोको गुरु, मुझे शंका है कि जो मिट्टी का तेल वो अपने ऊपर डाल रही है उससे माचिस गीली हो जाएगी, और अगर माचिस गीली हो गई तो वो जलेगी नहीं, अगर माचिस जलेगी नहीं तो सब कुछ गड़बड़ हो जाएगा। क्या मतलब?
म, म, मतलब ये कि रोको उसे रोको gamraj भैया, नहीं तो मेरे बच्चे अनाथ और मैं विधवा हो जाऊंगा। gamraj तेजी से आगे बढ़ा। ये क्या हो रहा है, ये क्या कर रही हो भाभी? छोड़ दो मुझे, छोड़ दो। जो आवाज़ मेरे कानों को फाड़ दे रही है उससे बचने के लिए मैं जलकर मर जाऊं तो अच्छा है। आवाज़? किस आवाज़ की बात कर रही है? यहाँ गूंजती इस संगीत की आवाज़ की जो हमें अच्छी लग रही है, लेकिन तेरी बीवी की दिमाग की नशे को फाड़े दे रही है। कहाँ से आ रही है ये संगीत की आवाज़? मैं देखता हूँ, तू अपनी बीवी को पकड़। क्यों ऐसा मजाक, ऐसे में भी मजाक कर रहे हो गुरु? इस हाल में तो ये मेरे फरिश्तों को भी पकड़ में नहीं आएगी। उसे पकड़ने के लिए अपने बच्चों की मदद ले और इसके दोनों कानों में उंगली डालकर बैठ जा। संगीत की आवाज़ इसके कानों में नहीं पहुंचेगी तो इसे आराम मिलेगा। मैं भी अपने कानों का इंतजाम करने के लिए रुई अपने साथ ले जाता हूँ, ले लेता हूँ। बाहर का दृश्य gamraj की कल्पना से परे था। अरे ये तो doga है, लेकिन ये तो ऐसे नाच रहा है जैसे बारात में आया है। लेकिन बारात है कहाँ? gamraj को बारात तो नहीं, बैरागी जरूर दिखा। वो सीकड़ी कोई बाग यंत्र बजा रहा है जिसकी धुन doga को नाचने के लिए मजबूर कर रही है। उस यंत्र की आवाज ने संकालू की बीवी को भी पागल किया है। इसे इस यंत्र को बजाने से रोकना होगा और इस यंत्र को इसके हाथों से छुड़ाना होगा। ओह तड़ाक! वह आग बबूला होकर gamraj की तरफ पलटा। तूने बैरागी के साज को तोड़ा है, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं। आह, लगता है तुझे अपने शरीर पर मौजूद डेढ़ फस डेढ़ पसली का कोई चिंता नहीं है जो तूने जो तू उन्हें तोड़वाने की सोच रहा है। gamraj के उस वार से हवा में उछली बैरागी की पसलियां नीचे गिरकर सचमुच टूट जाती अगर उसे वो दो हाथों ने हवा में ही कैच नहीं कर लेते। लेकिन उन हाथों ने भी उन हाथों में भी उन पसलियों को कहाँ सलामत रहने वाली थी। वो हाँ वो doga के हाथ थे। तूने doga को नचाया, तुझे तो मैं गन्ने की तरह तोड़ डालूंगा। उसे उधर नहीं इधर फेंको doga, इसे किक जड़कर मैं भी फुटबॉल का मजा लूंगा। इसकी वजह से मेरे बच्चे अनाथ हो रहे हैं। मैं भी जड़ किक तो मैं इसे मैं भी जड़ूंगा। उस बाघ यंत्र की धुन बंद होने के बाद भी संकालू की संकालू भी अपनी पत्नी को छोड़कर वहां आ चुका था। मुझे धोबी का गधा समझकर ढूंढ रहा है ढूंढ रहे हो, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। दूसरे पल ये गला फाड़ कर रोने लगा। रोको इसे, मुझे शंका है कि इसके आंसुओं में सारी मुंबई डूब जाएगी। मुझे तो नहीं लगता कि ये रो रहा है, मुझे भी नहीं लगता। कुछ गड़बड़ है। बा अरे ये क्या? इस ये इसके साथ साथ संकालू भी हलक फाड़ कर रोने लगा। ओह, ये संकालू को क्या हो रहा है? उस पर मेरे उस Shaitan raag का असर हो रहा है जो अब इस मिनी टेप रिकॉर्डर से लगता है इसके कानों में पहुंचकर इसे ऐसा बनने के लिए, इसे ऐसा शैतान बनने के लिए मजबूर कर रहा है जो तुम दोनों की खाल उधेड़ कर रख देगा।
ये इसने मेरे दोस्त संकालू को क्या बना डाला? उसने तुम्हारे दोस्त की क्या क्या बना डाला ये सोचना छोड़ो और अपने दोस्त से बचने की सोचो, वरना वो तुम्हें लाश ज़रूर बना डालेगा। हा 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 हा, बच नहीं पाओगे। जब तक शैतान राग इसके कानों में घुसता रहेगा, तब तक इसके दिलो दिमाग में तुम्हें लाश बनाने की इच्छा ज़ोर मारती रहेगी। लेकिन मेरी इच्छा सिर्फ़ तुम दोनों तुम दोनों को ही बर्बाद करने का नहीं है। मैं तो अपने राग से इस पूरे शहर और पूरे देश को बर्बाद करना चाहता हूँ, इसलिए मैं यहाँ से जा रहा हूँ। वो जा रहा है डोगा, हमें उसे रोक, रोकना होगा। हाँ, लेकिन पहले इसकी सांस को तो रोक दूँ। ये तुम क्या कर रहे हो डोगा? तुम इस पर गोली नहीं चला सकते, ये मेरा दोस्त है। आह, तबाही मचाने वाला सिर्फ़ तबाही का ही दोस्त होता है gamraj, और तबाही के हर दोस्त का डोगा सबसे बड़ा दुश्मन होता है। नहीं डोगा, मैं संकालू पर तुम्हारी गोलियों का संकालू को तुम्हारी गोलियों का निशाना नहीं बनने दे सकता। तुम ठहरो, मैं उसे ठीक करने के लिए कुछ करता हूँ। संकालू रुक, रुक जाओ। उफ, संकालू शैतान सिर्फ़ बंदूक की गोली की बोली ही समझते हैं। मैं तुम्हें उन्हें समझाने का सिर्फ़ एक मौका दे रहा हूँ। अपनी बोली से इसे समझाने की कोशिश कर लो। जब डोगा को लगेगा कि तुम हार रहे हो, फिर उसकी बंदूक चलेगी। मुझे यमुंडा को बुलाना होगा। यमुंडा, आज्ञा स्वामी। इसका दिमाग ठिकाने लगा, लेकिन बहुत ध्यान से, इसे कोई भी गंभीर चोट नहीं लगनी चाहिए। ठीक है स्वामी। स्वामी से दूर हट जा भाई। धड़ाक, और दूर। स्वामी ने अगर तेज टक्कर ना मारने से ना मना किया होता तो अपने इस टक्कर पर बिठाकर मैं इसे कोलकाता पहुँचा दिया होता, लेकिन शैतान सकालू को तेज टक्कर मारने के लिए किसी ने रोका नहीं था। स्वामी, आह, क्या करूँ स्वामी, तेज टक्कर जड़ूं क्या? नहीं मुंडा नहीं। औरों के गम में गमगीन हो जाने वाला भला संकालू को दुख पहुँचाने का हुक्म कैसे दे सकता? वो तो चीख चीख कर सिर्फ़ एक ही बात कर रहा था, कुछ कर ये मुंडा, इसे आराम से वश में करने के लिए कुछ कर। क्यों उस मासूम भैंसों को मरवाने पर उतारू हो? मैं उसे आराम से वश में करने का इंतज़ाम कर सकता हूँ। उसके सीने में कुछ गोलियाँ उतार कर बोल करूँ? ओफ, इधर डोगा शैतान बने संकालू के शरीर में बारूद भरने के लिए उतारू है और उधर शैतान संकालू को शैतान संकालू से बुरी तरह पिटता ये मुंडा उस पर जोरदार वार करने की आज्ञा मांग रहा है। क्या करूँ, कैसे उस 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 संकालू को शांत करूँ जिसे बैरागी के अनोखे शैतान राग ने शैतान बना दिया है? ओह, शैतान राग, संकालू को बचाने का एक रास्ता है। gamraj लपक कर डोगा तक पहुँचा। जरा अपनी गन तो मुझे दे देना। मेरी गन, यानी तुम्हें समझ में आ गया कि तुम्हारा दोस्त, तुम्हारा शैतान दोस्त को गोली की बोली से ही ठीक किया जा सकता है। हाँ डोगा, संकालू गोली से ही ठीक होगा, लेकिन उस गोली का निशाना संकालू नहीं बल्कि वो मिनी टेप रिकॉर्डर होगा जिसने अभी तक शैतान राग निकलकर संकालू के कानों में बज रहा है और इसे शैतान बनाए हुए है।
जब मैंने बैरागी की बात पर ध्यान दिया तो यह बात मेरी समझ में आई। तुम्हारी समझ में आई बात काम आ गई, तुम्हारा दोस्त ठीक हो रहा है। और जब मामला पूरी तरह ठीक हो गया तो पुलिस भी आ रही है, मैं भी चलता हूँ। और फिर doga वहाँ रुका नहीं। मुंबई, फिल्मी कलाकारों की नगरी। इस नगरी का इतिहास गवाह है कि इसमें सैकड़ों कलाकारों को ज़मीन से उठाकर आसमान में, आसमान पर पहुँचा दिया है। यही कारण है कि रोज हज़ारों नए कलाकार यहाँ काम मांगने पहुँच जाते हैं। नाम क्या है तेरा? वैराग सेन। चौपन से आया हूँ। हुजूर, संगीतकार बनने के लिए। आपका बहुत नाम सुना है, इसलिए आपके पास आया हूँ। क्या आता है तेरे को? हुजूर, सारे राग अच्छी तरह गा लेता हूँ। मैं आपको एक राग सुनाता हूँ। आ अबे, वहाँ खड़ा खड़ा मेरा मुंह क्या देख रहा है? बाहर से गुंडे को बुलाओ और इसका मुंह बंद करो। हाय, भाग जा, फिर कभी इधर नजर आया तो गोली मार दूंगा। आह, अनु मलिक साहब ने मेरी नहीं सुनी, लेकिन वैराग सेन की कोई कोई बात नहीं, मेरी कोई तो सुनेगा, आखिर मैं चौपन से आया हूँ। लेकिन बैराग सेन की कोई भी सुनने को तैयार नहीं था। भगाओ यहाँ से, भगाओ इसे यहाँ से, भाग जाए यहाँ से, अगर तूने अपना राग सुनाने की कोशिश की तो मैं अपने आप को गोली मार लूंगा। आतंक का पर्याय बन गया था बैराग सेन। सो जाइए पतिदेव, नहीं तो बैराग सेन आ जाएगा। भाग रे भाग। क्यों रे, कोई भाई आयला क्या? भाई नहीं रे, बैराग सेन तेरे को अपना राग सुनाने आयला है, तो फिर भाग। सल्लू बेटा, तुमने अपनी गाड़ी पांच आदमियों पर क्यों चढ़ाई? क्या तूने पी रखी है? नहीं, मैं बैराग सेन से राग, बैराग सेन के राग से बचकर भाग रहा था, घबराहट में एक्सीडेंट होकर बैठा। फिर तो तेरा कोई कसूर नहीं, जा नौ सौ पचास रुपये जुर्माना भर दे और मौज कर। आजकल मुंबई में कोई संगीतकार नहीं दिख रहा है, कहाँ गए सारे? वैराग सेन से डरकर आगे विदेश विदेश भाग गए और आधे पागल खाने पहुंच गए। इस वैराग सेन का कुछ करना होगा, वरना वो हमें भी पागल खाने पहुंचा देगा। हम उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। उसके लिए हमें अबू सलीम को सुपारी देनी होगी, वही उसे फिट कर कर सकता है, क्योंकि वो जन्म से बहरा है। इस तरह हम सबने मिलकर उस मिलकर बहरे अबू सलीम को बैराग सेन की सुपारी देकर उसे अपना पीछा छुड़ा ही लिया। अबू सलीम ने उसके हाथ पर बांधकर उसे समुद्र के समुद्र के शार्कों के भरे हिस्से में फेंक दिया। पता नहीं वो वहां से जिंदा कैसे वापस आ गया। उसका जिंदा लौटना हैरानी की बात तो है, साथ ही ये भी हैरानी की बात है कि आखिर उसके रागों और वाद्य यंत्रों में अनोखी ताकत कहाँ से आई। ये बात तो बैराग सेन उर्फ बैरागी ही बता सकता है, और ऐसा वो तभी करेगा जब मैं उसे अपने शिकंजे में जकड़ दूंगा। gamraj बैरागी को अपने शिकंजे में कसने की और लोग उससे बचने की तैयारी में जुटे हुए थे। मुंबई के सारे संगीतकारों ने इस हॉल में इकट्ठा होकर पुलिस प्रोटेक्शन ले ली है। क्या बात है, बैराग सेन उर्फ बैरागी का सबसे पहले इन्हीं से पाला पड़ा था। इन्होंने ही इनसे छुटकारा पाने के लिए उसे समुद्र में फिंकवाया था, इसलिए इन्हें डर है कि वो इन पर हमला करेगा।
इसलिए हम हॉल हॉल के अंदर मौजूद मुंबई के सभी संगीतकारों के प्रोटेक्शन के लिए मौजूद हैं और हमें हिदायत मिले है कि बैरागी किसी भी तरह इस हॉल के अंदर ना पहुंच पाए। इससे क्या होगा, वो बाहर से अपने राग छोड़कर अंदर मौजूद संगीतकारों पर हमला कर सकता है, नहीं कर सकता है। ये पूरा हॉल साउंड प्रूफ है। बाहर अगर परमाणु बम भी फोड़ दिया जाए तो अंदर की आवाज़ अंदर आ, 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 अंदर आवाज़ नहीं पहुंचेगी। सर, वो मोहतरमा बड़ी देर से अंदर जाने की जिद कर रही थी। कहती है कि अंदर हॉल में मौजूद संगीतकार करीम की माँ है। किसी की माँ को रोकना ठीक नहीं है। ये करीम की ही माँ नहीं है, मेरी भी माँ है, तुम्हारी भी माँ है, हम सबकी माँ है। इसे अंदर जाने दो। जीते रहो बेटा। एक मिनट, कुछ गड़बड़ है। संगीतकार कदीम तो लंदन में मौजूद है। रोको उसे। अब रोकना बहुत मुश्किल है बैरागी को। अपने असली रूप में आते ही बैरागी ने अपना हमला शुरू कर दिया। मैं इस तरह सामने आकर हॉल में मौजूद अपने दुश्मन संगीतकारों को सावधान करना नहीं चाहता था, लेकिन मुझे तुमने मुझे सामने आने के लिए मजबूर कर दिया। अब तो आई मेरा पेट। अब पेट छोड़कर बंदूक पकड़ और उसे बैरागी पर चला। आह, बंदूक तो मैंने पकड़ रखी है साहब, लेकिन उसे चलाने का टाइम नहीं है। उसे टॉयलेट में जाकर चलाऊंगा। आह, मेरे हाथ से बंदूक पहले ही नहीं छूट जाती तो मैं उसे चला देता ज़रूर, क्योंकि अब मुझे टॉयलेट जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आह, इसने अपने अनोखे राग के प्रभाव से हमारा पेट खराब कर दिया है। आह, अब हम उसे नहीं रोक सकते। कोई बात नहीं, इसे रोकने के लिए मैं हूँ और मैं हूँ। आह, doga gamraj, तुम एक बार फिर मेरा रास्ता रोकने आ गए और तुम पर मेरे राग पेट खराब का असर नहीं पड़ा नहीं पड़ रहा, जबकि इस राग की खासियत है कि इसे जो सुनता है उस पर इसका असर होता ही होता है। लगता है तू इस चीख के साथ ये कहना चाहता है कि हम पर तेरे राग का असर क्यों नहीं हुआ। हमने अपने कानों को अच्छे तरीके से बंद कर रखा है, तेरे राग की आवाज़ हमारे कानों तक पहुंची ही नहीं। अब तेरा खिस्सा हमेशा के लिए खत्म हो गया। नहीं डोगा, क्योंकि मेरे पास इसका इलाज भी है। राग पत्थर के रूप में जो इंसान के कानों पर नहीं बल्कि उसके शरीर के रोम छिद्र रोम छिद्रों से शरीर में प्रवेश करता है और जल्द ही आदमी आदमी के अच्छे खासे शरीर को पत्थर का बना देता है। ओह, ये मुझे क्या हो रहा है? ये कपकपी कैसी? मेरा शरीर जड़ सा होता महसूस हो रहा है। पत्थर का असर डोगा पर भी हो रहा, राग पत्थर का असर डोगा पर भी हो रहा था। ओह, मेरा सारा जिस्म पत्थर की तरह सख्त होता जा रहा है। गन मेरे हाथ से निकल गई है। ओह, इसका मतलब इस बार भी ये हमें मात देकर निकल जाएगा। नहीं, इस बार ऐसा नहीं होगा, ये मौत से नहीं बच सकता। डोगा को एक दूसरे पर जमे जबड़े इस बात को सबूत थे कि वह अपनी एड़ी चोटी की ताकत लगा रहा है उस हाथ को उठाने के लिए जिसमें थमी थी उसकी अल्ट्रासोनिक डॉग व्हील्स।
doga के हाथ जल्द ही सफलता लगी। doga के मुंह में वो व्हील्स पहुंच चुकी थी, जिसके बचते ही doga की सहायता doga की सहायता के लिए आ पहुंची कुत्ता फौज। doga ने सही समय पर अपनी कुत्ता फौज को बुला लिया। अब ये बैरागी को सफल नहीं होने देगी। वैरागी पर टूट पड़ी कुत्ता फौज। चीख के आगे सब कुछ भूल गया वैरागी, लेकिन सिर्फ कुछ पलों के लिए। तेरे ये कुत्ते तेरे दुश्मनों का मांस नोचते हैं, इस बात पर बहुत नाज है ना तुझे? आज तेरा ये नाज धरा का धरा रह जाएगा, क्योंकि ये कुत्ते तेरा और gamraj का ही मांस नोचेंगे। मेरे राग विद्रोही की धुन से प्रभावित होकर वैरागी ने जिस बात का दावा किया था वो उसके राग शुरू करते ही सच हो गई। ओह, कुत्ता फौज उसने वो कुत्ता फौज उसके राग से प्रभावित होकर मेरी और doga की तरफ लौट चुके हैं हम पर हमला कर देने के लिए। आओ, उफ, हा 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 हा, तेरी ये वफादार कुत्ता फौज तुझे और gamraj को नोच रही है doga, और तुम दोनों बचने के लिए कुछ भी नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि तुम दोनों को मेरे उस राग ने पत्थर बना दिया है। जो शुरू तो तेरे मेरे गले से हुआ था, लेकिन अब इस मिनी टेप रिकॉर्डर में से गुजरा है। जब तक इस टेप रिकॉर्डर की कैसेट खत्म होगी तब तक ये कुत्ते तुम दोनों की बोटी बोटी नोच डालेंगे, इसलिए तुम दोनों मरो। मैं चला इस हॉल में मौजूद संगीतकारों को अपने वेदाग सुनाने, जो उन्हें या तो पगलखाने पहुंचाएगा या फिर शमशान। हा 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 हा। ओह, बैरागी को रोकने का अब कोई रास्ता नहीं है। यमुंडा को पुकारने का एक रास्ता था, लेकिन अब वो बंद हो चुका है। उस मिनी टेप रिकॉर्डर के बस बजते राग राग ने शरीर के साथ साथ गले के भी जाम कर दिया है। आवाज़ निकल ही नहीं रहा है। बहुत मुश्किल हो गई है। मुश्किल doga के सामने भी खड़ी थी। कुत्ते gamraj के साथ साथ मेरे जिस्म को भी नोच दे रहे हैं और बचने का कोई रास्ता नहीं है। सामने जो मिनी टेप रिकॉर्डर रखा है उससे निकलती आवाज़ शरीर के शरीर को बाल बराबर भी हिलने नहीं दे रही है। काश मेरे गले से आवाज़ निकल पाती तो मैं इन कुत्तों को समझाने की कोशिश कर सकता है था कर सकता था। एक मिनट, शायद अभी भी कुछ हो सकता है, क्योंकि मेरे मुंह में अभी भी डॉग व्हील्स मौजूद हैं। बस मुझे उसे हवा में फेंकना है और उम्मीद करता हूँ कि जिस गले से आवाज़ नहीं निकलती उससे इतनी आवाज़ तो ज़रूर निकली कि डॉग व्हील्स बच जाए। और साथ ही ये उम्मीद करता हूँ कि डॉग व्हील्स की आवाज़ आसपास घूमते उन दूसरे कुत्ते के कान में पहुंच जाए जिन पर वैरागी के विद्रोही राग का असर नहीं हुआ है, और ये हुआ और ये यहाँ पहुंच जाए पहुंच गए। अब ये कुत्ते हमें नोचने वाले कुत्तों से भिड़ जाएंगे, भिड़ गए। अच्छा हुआ बैरागी यहाँ नहीं है, वरना वो इन कुत्तों को भी अपने राग से हमारे खिलाफ कर देता है। इन कुत्तों की वजह से मेरी और gamraj की जान बच गई, लेकिन असली बात तो तब बनेगी जब कोई कुत्ता मेरी समस्या समझकर मिनी टेप रिकॉर्डर को तोड़ेगा जिसकी आवाज़ ने हमें पत्थर बना रखा है। एक समझ गया, शाबाश बेटा। doga और gamraj सामान्य हो गए और तुरंत ही हॉल के अंदर की तरफ भाग खड़े हुए।
लेकिन अंदर अब उनके करने के लिए कुछ भी नहीं था। ओह, बैरागी तो यहाँ से निकल चुका है और अपने पीछे छोड़ गया ये खतरनाक रागों की ये निशानी। इनमें से ज़्यादातर संगीतकार पागल हो गए हैं, उन्हें तुरंत ही अस्पताल पहुंचाना होगा और ये काम तुम पुलिस को बुलाकर कर सकते हो। जल्द ही। वैरागी ने तो नाक में दम कर रखा है, अच्छी मुसीबत है। उसके राग का राग ना सुने तो मुश्किल और सुनो तो मुश्किल। हमें वैरागी के घातक संगीत से बचना होगा और उसके लिए मेरे पास कुछ उपाय है कमिश्नर साहब। आपको बस उन उपाय के उपाय को शहर में अमल कर, कराने का आदेश देना होगा। वैरागी के रागों से बचने के लिए gamraj के उपाय कमिश्नर को खूब जचे। फलस्वरूप, भाई मेरे सड़क से हट, मैं इतनी देर से हॉर्न बजा रहा हूँ तो सुनाई नहीं दे रहा। ओह, माफ़ कर, माफ़ करना भाई साहब, मेरे कानों में साउंड प्रूफ ईयर प्लग लगा रखे हैं नाम इस न, लगा रखे हैं ना, इसलिए मुझे कुछ सुनाई नहीं दे रहा है। और मैं ही क्या, बैरागी के रागों से बचने के लिए इस शहर का बच्चा बच्चा कानों में ऐसे ईयर प्लग और शरीर पर आवाज़ को काफ़ी हद तक रोक देने रोक देने वाले कपड़े की ड्रेस पहनकर घूम रहा है। और कानों में साउंड प्रूफ ईयर प्लग लगाने का आइडिया एकदम जोरदार है गुरु, और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा हम शादीशुदा लोगों को हो रहा है। बीवी जो मर्जी हो बोलती रहे, कुछ फर्क नहीं पड़ता। लोग बैरागी के रागों से डर डर से मुक्त हो गए थे और इसी बात ने बैरागी को आग बबूला कर दिया। मैं अपने राग किसी को नहीं सुना सकता क्योंकि सभी ने अपने आप को साउंड प्रूफ कर दिया है। यह अच्छा नहीं, बिल्कुल अच्छा नहीं। अपने राग किसको सुनाऊं? ओह, समुद्र में आए ज्वार भट्टा का यह पानी मुझे डुबो देगा। मुझे यहाँ से पीछे हट जाना चाहिए। आओ, मिल गया, मिल गया, मेरे रागों को सुनाने सुनने वाला मिल गया। वैरागी के रागों को सुनने वाला कौन था? मुंबई वासी को जल्दी उसका पता चलने वाला था। ओह, समुद्र से पानी का ये जबरदस्त रेला हमारी तरफ आ रहा है, भागो इससे, बचो। ओह, ये अचानक समुद्र का पानी सड़कों पर कैसे आ गया? मेरी वजह से। राग मल्हार समुद्र के पानी की इस रेले को सड़क पर लाकर सड़क पर लाया है और इतने पर ही बस नहीं होगा, अभी तो आग भी सड़कों पर आएगी। राग दीपक की मदद से वो अचानक ही सारी इमारत धो धो कर जल उठी। ओह, तेज हवा ने आग को और भड़का दिया। अब आग इसे अब आग, आग इसे चाल तक भी पहुंच गई है, इस चाल तक भी पहुंच गई है, तो फिर भला मुंबई के रखवाले क्यों ना आते। ओह, अपने रागों को यह खतरनाक ये अब खतरनाक इस्तेमाल करने लगा है। आग, पानी, हवा सब इसके निशाने पर नाच रहे हैं। आग, पानी, हवा, मुंबई का नाश करने वाला सड़क पर आ ही गया था। एक मिनट, इन तीनों को इन तीनों को नचाने का तरीका तो मेरे पास भी है, उन देव बालकों के रूप में जिनका नाम है लॉ फू करछीट। जल्दी जाओ gamraj, जल्दी आओ, gamraj को तुम्हारी सहायता है। लॉ फू करछीट को उनके पास पहुंचने में ज़्यादा देर नहीं लगी।
बिना कोई क्षण गवाए वे तीनों देवबालक मुंबई में फैली इन समस्याओं को हल करने में जुट गए। बैरागी भी चकित रह गया लौ फूक छीट के कारनामों को देखकर। ओह, इन तीन बच्चों ने आग, पानी और हवा को तीन, हवा तीनों को काबू में कर लिया। ये तो मेरा सारा खेल बिगाड़ देंगे। अपने रागों से सबसे पहले इसे अपने वश में करना होगा। इन बच्चों की तरफ़ टेढ़ी नज़र मत करना बैरागी। ये देव बालक है, तेरे राग का इन, इनका कुछ नहीं बिगाड़ पाएँगे। अगर ये बच्चे देव बालक हैं तो ये साधा तो ये तो साधारण राग में तो साधारण मेरा राग भी नहीं है। मैं इन्हें वरदान के रूप में हासिल किया हूँ। ओह, ये अपने राग के रागों के बारे में कुछ बता रहा है। मुझे अपने कानों से ईयर प्लग हटाकर इसकी बातें सुनने का रिस्क उठाना होगा। मेरी किस्मत ने मुझे बचाया है। हालाँकि जब अबू सलीम ने मुझे समुद्र में फेंका था तो मैं सम, समझ गया था कि मेरा मरना पक्का है, लेकिन मेरी किस्मत में मौत नहीं कुछ और लिखा था। इसलिए समुद्र में डूबते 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 वक्त मुझे कुछ तिनकों का सहारा मिल गया। मेरे एकदम दुबले पतले शरीर के कारण इन लकड़ी के टुकड़ों का टुकड़ों से मेरा काम चल गया। उन्होंने मुझे डूबने से बचाया और मुझे समुद्र की लहरों के बीच बहाते ना जाने कहाँ ले गए। जल्दी मैंने अपने आप को एक निर्जन और सुनसान टापू पर पाया। मैं सुरक्षित था और समुद्र के जानलेवा पानी से बाहर था। यह देखते ही यह देखते ही मेरे पेट में दर्द होना शुरू हो गया था। ये पेट दर्द किसी किसी बीमारी या भूख का नहीं बल्कि गाने की हुड़क का था। तो फिर क्या था, मैं शुरू हो गया। मेरे रागों पर वो सारा टापू झूम उठा। मेरे रागों पर झूमते हुए पेड़ पौधे ने अपनी फल और फूलों की मुझ पर बारिश कर दी। इससे मेरा उत्साह बढ़ा। मैं दुगने ज़ोर से अपने राग अप, अपने अपने तरह तरह के राग अलापने लगा। मैं ऐसे ही कितने दिनों तक अपने राग अलापता रहा और ना जाने कितने दिनों तक और राग अलापता रहा अलापता रहता। अगर एक दिन वो आश्चर्यजनक दृश्य मेरी आँखों के सामने न आया होता। बस बस संगीतज्ञ महोदय, बस। उन सुंदरियों को देखकर मैं अपना राग अलापना भूल गया। तुम कौन हो? हम जलपरियाँ हैं। संगीत संगीतज्ञ महोदय महोदय, इस टापू के नीचे हमारी नगरी है। बहुत दिनों से हम आप, आपका गायन सुन रहे हैं। आज हम आज जब हमसे नहीं सह रहा गया तो हम आपके दर्शन के लिए आ गए। ओ यानी तुम मेरे राग बहुत भाए हैं, बैठो मैं तुम्हें और अच्छे राग सुनाता हूँ। नहीं, हमारा तात्पर्य है कि अब हम आपके रागों को सुनने का सौभाग्य नहीं पा सकते क्योंकि हमने आपको यहाँ से भेजने का निर्णय कर लिया है। आपको जाना होगा। क्यों जाना होगा? बड़ी मुश्किल से तो मुझे श्रोता मिले हैं और तुम चाहती हो कि मैं इन्हें छोड़कर चला जाऊँ? मैं अब इस संसार से हरगिज नहीं जाऊँगा जहाँ मुझे कोई सुनने वाला नहीं, मैं तो यहीं रहूँगा। अगर हम ऐसा प्रबंध कर दे कि संसार में मनुष्य को अपने रागों को सुनने के लिए विवश होना ही पड़े तो क्या आप तो क्या तब आप चले जाएँगे? क्या तुम्हारे पास ऐसा करने की शक्ति है?
हाँ, हम जलपरियों के पास असीमित शक्तियां हैं, परंतु फिर भी हम ना तो किसी का हृदय दुखाती हैं और ना किसी को कोई कष्ट पहुंचाती है। इसलिए हम अपने रागों में चमत्कारी शक्ति डाल देते हैं। इस चमत्कार चमत्कारी शक्ति के कारण आप जो भी राग अलापेंगे उसका प्रभाव तुरंत हो गया। आपके का, आपके आपके रागों की सुनने वालों की भीड़ लग जाएगी। मेरे रो मेरे रागों में चमत्कारी शक्ति का प्रभाव डालकर उन जलपरियों ने मुझे वापस भेज दिया, लेकिन उन्हें क्या मालूम था कि अपने राग के चमत्कारी प्रभाव पा, प्रभाव पाकर मैंने लोगों को अपने रागों से मंत्रमुग्ध करने का नहीं बल्कि उन्हें आतंकित करने का फैसला कर दिया है। अब मैंने ऐसा बहुत से नए रागों का निर्माण किया है जिसके बल पर मैं सारी दुनिया में आतंक फैला दूंगा। मुझे कोई नहीं रोक पाएगा, ना यह बच्चे और ना तुम दोनों। उफ, ये सही कह रहा है doga. अब तो भागने में ही भलाई है। doga भागो और सारी दुनिया को यह कहने का मौका दे दो कि दे दो कि जीना है तो जुल्म के आगे झुको, जुल्मी को तलुओं जुल्मी के तलुओं को चाटो। doga सुनो तो। उफ, कुछ नहीं सुनेगा doga, क्योंकि सुनने में नहीं लड़ने में विश्वास करता है doga. इसलिए doga लड़ेगा तब तक जब तक मामला आर पार नहीं हो जाता। मुझे तो इस मामले को सिर्फ पार करना है और उसके लिए मेरा यहाँ से भागना बहुत जरूरी है। ये मुंडा आ गया स्वामी। सुपर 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 से भी सुपर स्पीड रॉकेट बन जा, अब मुझे यहाँ से ले चल। ये मैदान छोड़कर भागने की बहुत जल्दी पड़ी है स्वामी को। खैर मुझे क्या, मुझे तो इनकी आज्ञा का पालन करना है। हाँ हाँ हाँ, एक तो भाग गया अकलमंदी की, उसने भागकर अपनी जान बचा ली। तुम बेवकूफ हो जो अभी भी मेरे सामने खड़े हो मरने के लिए। एक अनोखा राग अलापना शुरू किया बैरागी ने, और उस राग का प्रभाव सिर्फ अनोखा ही नहीं बल्कि हैरतअंगेज और हौला हौलनाक भी था। उफ, वैरागी के राग ने पानी, आग और हवा को मिलाकर एक अजीब सा शैतान तैयार कर दिया है। बिना कोई पल गवाए इसे खत्म करना होगा। doga की तरह ही लौ फूक छीट ने भी उस अनोखे शैतान को खत्म करने में अपनी सारी ताकत लगा दी, लेकिन doga जैसे लेकिन जैसे doga सफल नहीं हुआ वैसे भी दोनों भी सफल नहीं हुए, और अब doga के साथ साथ वे भी उस अनोखे शैतान के वार के शिकार हो गए। तुम इससे किसी भी तरह नहीं बच सकते, क्योंकि जो राग इसका जो राग निर्मा जो राग इसका निर्माता है वो किसी मिनी टेप रिकॉर्डर से नहीं बल्कि मेरे कंठ से निकल रहा है, और मेरे कंठ को अवरुद्ध कर पाओ ये ये राग शैतान तुम्हें इतना मौका नहीं देगा। इसलिए कुछ मत करो doga, मरो और सिर्फ मरो। लौ फूक छिट को चित कर चुका था वो भयंकर शैतान। अब doga की बारी थी और doga को अपचित होने में ज्यादा देर ज़्यादा देर नहीं लगनी थी। अनोखा शैतान प्रचंड हो रहा था। वैरागी के कंठ से निकले राग की प्रचंडता के साथ साथ निश्चय ही ये doga की ज़िंदगी का आखिरी क्षण था। और लेकिन उसी क्षण ही अचानक वैरागी का राग उसके गले में ही घुटकर रह गया। इसी के साथ वैरागी की आंखें आश्चर्य से फटती चली गई। आह, ये मेरे गले को क्या हो गया? गो गो, मेरी आवाज़ मेरे गले से क्यों नहीं निकल रही है? कैसे हो रहा है ये? आह, गो गो, हमारे कारण हमने तुम्हारे गले को इस तरह से अवरुद्ध कर दिया है कि अब उसमें से राग तो क्या तुम्हारी वास्तविक आवाज़ भी नहीं निकल पाएगी। रानी जलपरी को यहाँ देखकर तेरी आंखें हैरत से फटी जा रही है वैरागी। मैं इन्हें यहाँ लेकर आया हूँ। जब तूने मुझे इनके बारे में बताया तभी मैं समझ गया कि तेरे खतरनाक रागों का तोड़ यही रानी जलपरी है, जिन्होंने तुमसे छुटकारा पाने के लिए तेरे रागों में चमत्कारी शक्ति भर दी थी। ऐसा इन्होंने तेरी भलाई के लिए किया था, लेकिन तूने अपना दिमाग से अपना शैतानी दिमाग घुसेड़ कर उस शक्ति को दुरुपयोग किया है। हालांकि ये बात समझाने के बाद भी हालांकि ये बात समझाने के बाद भी रानी जलपरी इसलिए साथ आने को तैयार नहीं थी क्योंकि शक्ति संपन्न होने के बाद भी इन्होंने ना तो आज तक किसी का दिल दुखाया है, ना ही किसी को कोई संकट में पहुंचाया है। लेकिन जब मैंने समझाया कि उनकी दी हुई शक्ति से बैरागी सारी मानवता को कष्ट पहुंचा रहा है, तो ये मेरे साथ आने को राजी हो गई। शायद इसलिए तुम यहाँ से भागे थे। हाँ doga भाई, कभी कभी जंग जीतने के लिए एक कदम पीछे खींचने में ही समझदारी होती है। लेकिन doga की जीत तभी होती है जब उसका बारूद उस उसके दुश्मन का सीना चाक कर देता है। दुश्मन का सीना चाक करने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि शैतान का राग बंद होते ही अनोखा शैतान भी खत्म हो गया है। वो देखो, gamraj के दुश्मन का सीना चाक हो चाक हो ये gamraj को हरगिज मंजूर नहीं। धन्यवाद रानी जलपरी। दुश्मनों के गम में गमगीन होने की यह आदत अच्छी नहीं gamraj, छोड़ दो इसे, क्योंकि दुश्मन वो समस्या है जिसे जड़ से समाप्त ना किया जाए तो वह नासुर बन जाता है। doga का नजरिया अलग था और gamraj का अलग, और अपना नजरिया कोई भी बदलने को तैयार ना था। तो इसी के साथ ये कॉमिक्स समाप्त होती है। मिलते हैं एक नई कॉमिक्स के साथ।